इस वीडियो को हम दो पार्ट में रिकॉर्डिंग करेंगे, फर्स्ट बाय स्क्रीन और दूसरा बाय मोबाइल। सो एंड तक ज़रूर देखना कि हम मोबाइल से कैसे करते हैं। मैकबुक में अपनी स्क्रीन रिकॉर्डिंग करनी है तो आपको बेसिकली एक QuickTime player पे जाना है। आपका आइकन इधर नहीं दिखा रहा है तो आप जस्ट यहाँ से जाके सर्च करना है QuickTime player. Okay, सो इसको ओपन कर लेना है। फिर आपको इधर जाना है फाइल में यहाँ पे, और फिर चूज़ करना है new screen recording. So basically आपकी न्यू स्क्रीन रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगी। मेरी अभी स्टार्ट है इसलिए न्यू स्क्रीन रिकॉर्डिंग का ऑप्शन नहीं दिखा रहा है। अभी जैसे ही स्टार्ट करोगे फिर स्क्रीन पे कहीं भी टच करोगे तो आपकी स्क्रीन रिकॉर्ड होनी शुरू हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पे आपको आइकन दिखेगा ये वाला, जिससे आप रिकॉर्डिंग कर सकते हो, स्टॉप कर सकते हो और पुश कर सकते हो। ठीक है, ऐसे ही मैं इधर क्लिक करूँगा, स्क्रीन रिकॉर्ड स्टॉप हो जाएगी। So this in easy step you can do your MacBook uh, screen recording. Thank you guys for watching video. So guys, हमने देखा कि बाय स्क्रीन कैसे रिकॉर्डिंग होता है, फिर भी आपको एक बार दिखा देता हूँ बाय मेरे मोबाइल से मैं लैपटॉप पे मैकबुक पे कैसे रिकॉर्डिंग स्टार्ट करता हूँ। ठीक है, हमने देखा कि हम सर्च बार में जाके QuickTime player पे क्लिक करेंगे, फिर इस इधर QuickTime player आ जाए, उसके बाद इसको फाइल, फाइल पे क्लिक करना है। फाइल पे क्लिक करने के बाद देख लो हमको ये भी न्यू स्क्रीन रिकॉर्डिंग दिखा रहा है, ऑप्शन दिखा रहा है, क्योंकि अभी मैंने स्टार्ट नहीं की हुई है इसलिए मेरे को न्यू स्क्रीन रिकॉर्डिंग दिखाता है। यहाँ पे न्यू ऑडियो रिकॉर्डिंग भी होता है, न्यू मूवी रिकॉर्डिंग भी होता है। न्यू स्क्रीन रिकॉर्डिंग में आपका ऑडियो के साथ आपकी रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाती है, मतलब आपकी स्क्रीन भी रिकॉर्ड हो रही है और आपका ऑडियो भी रिकॉर्डिंग हो रहा है। ठीक है, सो उसको आपको चूज़ करना है न्यू स्क्रीन रिकॉर्डिंग। ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन आ जाते हैं क्या आपको माइक्रोफोन लगाना है, क्या लगाना है, सब कुछ आ जाएगा इधर। ये MacBook air माइक्रोफोन होता है, जो माइक्रोफोन ये लैपटॉप में इनबिल्ट होता है वही वाला। ठीक है, तो फिर हमें वो चूज़ कर लेना जो कुछ करना है। फिर आपको कहीं भी स्क्रीन पे क्लिक करोगे ना तो आपका स्टार्ट हो जाएगा रिकॉर्डिंग। हमने क्लिक किया इधर, ये रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गया, उसका सिंबल आ गया इधर। ठीक है, तो फिर इसको ये स्टार्ट हो गया। फिर इसको स्टॉप करना है तो फिर इधर से स्टॉप कर सकते हो। ठीक है, ये स्टॉप करते रहे तो ये हमारा रिकॉर्डिंग ऑटोमेटिक आ जाता है। देखते हैं अपना रिकॉर्डिंग, इधर ये रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गया, उसका सिंबल आ गया इधर। ठीक है, तो फिर इसको ये स्टार्ट हो गया, फिर इसको स्टॉप करना है तो फिर इधर से स्टॉप कर सकते।